नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का मैं हूँ अंकित अवस्थी आप लोगों के लिए क्योंकि बहुत दिनों से विध्यार्थी मेरे साथ काफी सारे विध्यार्थी जुड़ रहे हैं पढ़ रहे हैं ACFFRO की तयारी कैसे करें पड़े दिमाख में विचार चल रहे हैं तो आज का ये सेशन इस्पेशली उन छात्रों के लिए है जो लोग ये जानना चाते हैं कि तयारी में ऐसा क्या है जो कि हमें कुछ अलग से करने की डिमांड करता है यानि कि क्या हम तयारी करते समय ध्यान आज आपके साथ लेकर के आया हूँ जैसा कि आप सभी जानते हैं मेरे प्यारे साथियों कि आप लोगों के लिए मेरे द्वारा क्लासेज जो है वो ली जा रही है ACFFRO के लिए लेकिन फिलहाल के लिए मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि तयारी में किस-किस चीज का विशेश रूप से खयाल रखें साथियों जैसे कि आपको पता है कि आपकी तयारी के अंदर जो मेजर पोर्शन है वो क्या है आपके सामने साथियों एक पेपर वन है पेपर वन जो है ना इसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या हो रही है आप लोगों के सामने कि one जो है साथियों ये आप लोगों का पूरा की पूरा इस्टेटिक जीके वाला पोर्शन लेके आ रहा है. पेपर one क्या लेके आ रहा है? इस्टेक जीके वाला पोर्शन. मतलब, इस paper one के अंदर history भी है, geography भी है, quality भी है, economy भी है, आपके जो सारे सब्जेक्ट किसी भी civil service के लिए चाहे आप RAS की तयारी कर रहे हों या आप IAS की तयारी कर रहे हों जो पढ़ने पढ़ते हैं वो तो आपके लिए पढ़ने हैं ही इसके अलावा English जो है वो भी आप लोगों को पढ़नी होती है है ना तो English जो है वो अगर मैं आपको बताओं मेरे प्यारे साथियों कि English का यहां पर एक अलग से paper है देखिए paper 1 proper तरीके से एक अलग है आप लोगों का दूसरा है English जो कि अपने आप में एक अलग paper है इसके अलावा दो optional हैं यहां पर कितने optional हैं दो optional भी हैं आप लोगों के लिए ठीक है ना अब इन द आप लोगों ने ले ही लिये होंगे, असल में जो major crisis फस रहा है, वो क्या है, इन दो चीजों की तैयारी कैसे करें, optional के अंदर मैं बता दूँ, कि आप लोगों का एक optional तो वो होता ही है, जिससे आपने PG किया होता है, या फिर जिसमें आपको अच्छा background मिल रहा होता है, तो एक optional तो आप already सभी लोग comfortable होते हैं, जो तैयारी में हैं, एक दूसरा optional होता है, जो second optional आप लोग लेते हैं, उस second optional में बच्चों ने, अधिकांश लोगों ने environment लिया हुआ है, है ना, तो environment लिया हुआ है, लेकिन ये ध्यान रखना साथियों कि ये environment पूरा की पूरा, आप लोगों का objective टाइब से आने वाला है, तो ये ध्यान रखना कि यहां पूरा की पूरा objective है जो आप से पूचा जाएगा, मतलब ये पूरा की पूरा options में आने वाला paper है ये भी option में आने वाला paper है इन में से environment के लिए मेरे द्वारा classes ली जा रही है आप लोगों के लिए कहां पर अनकेडमी पर तो कोई भी अगर आप में से अभी तक environment की तयारी नहीं कर पाया है तो वो मेरे साथ जुड़ करके environment की तयारी कर सकता है एक बात तो ये निकल के आई अब सवाल बनता है सर इंग्लिश का level कैसा होता है तो मैं आपको हर paper के अंदर एक level की बात बताता हूँ पूराने paper का analysis बताता हूँ किस प्रकार की चीज़ें रही है सुनिए ध्यान से साथियों जो English है ना वो आप अगर syllabus उठा के देखेंगे तो RAS means के अंदर जो syllabus लिखा हुआ है exactly वही syllabus आप लोगों के इस ACF के exam में लिखा हुआ है मतलब syllabus एकदम same है और RAS means का अगर आप paper देखते हैं तो उसके अंदर मैं आपको बताऊं साथियों कि वहाँ पर भी paper लिखने वाला आता है हाला कि लेकिन जो vocabulary वाला portion है या फिर ये समझ ये कि grammar वाला जो portion है उसको वो एक तरीके से options में ही देते हैं option का मतलब समझ में आ रहा है कि RAS means का कोई previous year paper डाउनलोड करके देख लो उससे आपको idea लग जाएगा कि ये grammar किस level की देते हैं अगर मैं अपना अनभाव बताऊं आप लोगों को तो आपका जो grammar वाला portion आता है ना English में वो काफी अच्छा level आता है तो English की तैयारी करते समय ये आप तैयार रहिएगा मैं proper तरीके से आपको बता रहा हूँ देखिए पूरा की पूरा mains का paper उठा के देखिए उसके अंदर शुरुआती जो 20 नंबर का portion आता है ना वो grammar का है grammar बहुत अच्छे level की आती है इवन जिन लोगोंने बढ़िया तैयारी कर रही होती है उनके नंबर जादा अच्छे नहीं आ रहे होते हैं उस portion में ऐसे ही जो unseen paragraph वो आता है ना paragraph से question बनने वाला composition वाला question आता है वो भी यहाँ पर बिल्कुल वैसे ही आते हैं वैसे कि आपकी options में आते हैं वैसे दो-दो number वाले questions आते हैं तो उनको देख करके आपको idea लग जाएगा बाकि सब कुछ आसान आता है लेकिन वो जो grammar वाला portion है ना सहाब वो थोड़ा सा weightful वाला है यानि काफी important भी है और tough भी रहने वाला है तो आप इसकी जवरदस्त तयारी करें किसकी grammar वाले portion की तो ये तो बात हो गई आप लोगों के लिए ठीक है ना पेपर रिटन होगा या mcq तो मोहित जी ये पेपर आप लोगों का mcq वाला होगा पूरा की पूरा इसलिए ये ज़्यादा important हो जाता है ये ध्यान रखियेगा ठीक है भाई मोहित जी ये बात समझ में आ गई अच्छा बहुत बड़ी है thank you so much भाई है ना तो आप एक बार तयारी करते समय पेपर का जो reference लीजिएगा क्योंकि ACF का पेपर तो कोई 6-7 साल पहले हुआ था उस पेपर के आधार पर मत उम्मीद करिएगा कि कैसा पेपर आएगा आप जो याद करिए कि ये देखिए ऐसा ही syllabus इसी के equivalent कौन सी service है जहां पर आता है तो पर आप RAS Pre के पेपर को अपना आधार बनाईए और जब आप English की तयारी करें तो RAS Mains में English का जो पेपर आता है उसको अपना आधार बनाईए उनको चेक करके देखिए कि पेपर में आप लोगों के लिए क्या पूछा जाता है ठीक है ऐसे ही जब optional की बात मैं करता हूं त इसका पूरा material syllabus की line 1 से लेके line 10 तक पूरा content जो है मैं वह आप लोगों को बना करके दे रहा हूं बढ़िया भाशा में by language यानि Hindi English दोनों में मिलेगा पूरा content PDF format में दूँगा मैं आप लोगों को और बहुत अच्छा content मैंने develop करवाया है ठीक है तो आप उसके लिए मेरे सा search करो और उसको install कर लो अनकेडमी learning app search करने के बाद वहाँ पर जाकर के आप choose your goal में जाईए और वहां से RPSC section select करिएगा मैं इसको RPSC में लेके आया हूं छात्रों की मांग को ध्यान में रखते हुए ठीक है ना RPSC में जाकर के वहां से इसका get subscription कर लो get subscription में जाकर के ये 6 मैन अच्छा जो मेरी previous classes मिली है वो भी मिल जाएंगी साथियों यहां पर हम जल्दी ही English की classes भी आपको उपलब्द करवा देंगे GK की बहुत सारी classes already यहां पर available हैं वो सारी चीजें आपको यहां पर available हो जाएंगी तो 5040 में आपको environment और उसके अलावा paper 1 के अंदर जो चीजें हैं वो सारी चीजें यहां पर आप लोगों को उपलब्द हो जाएंगी तो आप लोग एक बार करीके इसको देख लीजेगा ठीक है ना यह कह रहा है है CHSL में all subject attempt करना जरूरी है क्या English छोड़ दिया तो passing होगी कि भाई no idea तो उमीद है मेरे प्यारे लोगों के लिए यह च झाल झाल झाल